अगर आपके पास भी Bank Of Baroda में अकाउंट है या आपने नया अकाउंट ओपन किया है तो आपको बी ओ बी वर्ल्ड यानी कि मोबाइल बैंकिंग जो एप्लीकेशन है Bank Of Baroda की, उसमें कैसे लॉगिन करना है, उसका एम पिन कैसे बनाना है और उसमें लॉगिन करने के लिए आपको क्या क्या प्रोसेस फॉलो करना होगा, तो ये सभी बातें आपको इस वीडियो में देखने को मिलेंगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पर आपको सबसे पहले प्ले स्टोर से बी ओ बी वर्ल्ड के नाम से एक एप्लीकेशन जिसके 50 मिलियन से ज़्यादा डाउनलोड हैं, तो इसको हम इंस्टॉल करके ओपन पर हम क्लिक करेंगे। अब ओपन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने एक नया पेज ओपन होकर के आएगा। यहाँ पर आपको अपनी अपनी लैंग्वेज चूज़ करनी है, तो किस लैंग्वेज में आप इसको इस्तेमाल करना चाहेंगे वो लैंग्वेज आप यहाँ से ले लेंगे। उसके बाद में प्रोसीड पर हम क्लिक कर देंगे। प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद में कुछ यहाँ पर बताया गया है और इसके बाद में हम स्किप करते हुए इसको हम यहाँ पर देखिए गेट स्टार्टेड पर क्लिक करेंगे। अब आपके सामने यहाँ पर तीन ऑप्शन दिए गए हैं, ओपन डिजिटल अकाउंट और उसके बाद अप्लाई फॉर लोन और उसके बाद है लॉगिन। अगर आपको डिजिटल अकाउंट ओपन करना है तो आप ओपन डिजिटल अकाउंट पर क्लिक करके, क्लिक करके अकाउंट ओपन कर सकते हैं। लोन के लिए अप्लाई फॉर लोन पर क्लिक करके लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं और लॉगिन पर क्लिक करके आप इसमें लॉगिन करेंगे। ऑलरेडी एक कस्टमर, यानी कि अगर आपका बी ओ बी में Bank Of Baroda में ऑलरेडी एक अकाउंट ओपन किया है आपने, नया हो या पुराना हो, और पहली बार इसमें आप लॉगिन कर रहे हैं तो आप क्या करेंगे, यहाँ पर लॉगिन पर हम क्लिक करेंगे। तो हमने यहाँ पर लॉगिन पर क्लिक किया। अब लॉगिन पर क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल में अगर एक सिम होगा तो वो आपके मोबाइल नंबर को वेरिफिकेशन करेगा। अगर आपके मोबाइल में दो सिम है तो जो सिम आपके मोबाइल जो सिम आपके बैंक में रजिस्टर्ड है वो सिम आपको यहाँ पर चूज़ करना होगा। तो हम दूसरा सिम चूज़ करेंगे क्योंकि हमारा ये सिम बैंक में रजिस्टर्ड है। उसके बाद कंटिन्यू कंफर्म पर क्लिक करने के बाद आपके सामने आपका मोबाइल नंबर ये शो करेगा। देखिए यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर शो कर दिया गया है, इसको हम कंफर्म करेंगे। कंफर्म पर क्लिक करने के बाद आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी सेंड किया गया है, तो ओटीपी ऑटोमेटिक ले लेगा। आपको सिर्फ ओटीपी आने के बाद में वेरीफाई करना है। तो देखिए यहाँ पर वेरीफाई जो है हाईलाइट हो चुका है, तो हम इसको वेरीफाई पर क्लिक करेंगे। ओटीपी आ चुका है। अब यहाँ पर हम देखेंगे टर्म्स कंडीशन को एक्सेप्ट करेंगे इसको और उसके बाद प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद आपसे तीन चीज़ें पूछी गई हैं, आपका अकाउंट नंबर और उसके बाद में आपके जो डेबिट कार्ड, जो एटीएम कार्ड है जो आपको welcome kit में मिलता है उसके लास्ट के सिक्स डिजिट आपको यहाँ पर डालने हैं। उसके बाद आपको वैलिड महीना और यहाँ पर ईयर डालना है कि आपके एटीएम कार्ड पर जो वैलिडिटी है एक्सपायर की वो क्या है वो यहाँ पर डालनी है और एटीएम कार्ड के लास्ट के सिक्स डिजिट यहाँ पर डालने हैं और अकाउंट नंबर यहाँ पर आपको डालना है। तो ये सभी चीज़ें डालकर आपको यहाँ पर सबमिट पर क्लिक करना है। अब देखिए यहाँ पर आपको एक प्रॉब्लम देखने को मिलती होगी, service is not available currently, please try again after some time. यानी कि जब भी आप ये प्रोसेस फॉलो करते हैं, आपने एक बार किया, दो बार किया, कितनी भी बार ये प्रोसेस फॉलो किया तो आपको यही देखने को मिला, service not available currently, please try again after some time. तो इसकी क्या प्रॉब्लम है, क्या सॉल्यूशन है इसका और ये आपको क्यों देखने को मिलता है, तो इसके बारे में हम बात करेंगे। तो यहाँ पर देखिए, ये आपको पहले अपनी नेट बैंकिंग में जाकर अपनी मोबाइल बैंकिंग को इनेबल करना होगा, उसको एक्टिवेट करना होगा। तो मोबाइल बैंकिंग को कैसे एक्टिवेट करेंगे, उसके बाद में इस ऐप में हम लॉगिन करेंगे। जब तक आप अपनी मोबाइल बैंकिंग को इनेबल नहीं करेंगे, एक्टिवेट नहीं करेंगे नेट बैंकिंग के माध्यम से, तब तक आपको यही service is not available currently, please try again after some time, आप तब तक आपको यही एरर देखने को मिलता रहेगा। तो पहले हम क्या करेंगे, अपनी जो नेट बैंकिंग में मोबाइल बैंकिंग सर्विस है उसको एक्टिवेट करेंगे, उसके बाद में इस प्रोसेस को करेंगे। तो वीडियो में बने रहें। तो इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ये है कि आप अपने इंटरनेट बैंकिंग में लॉगिन करेंगे। तो जैसे यहाँ पर मैंने सर्च किया बी ओ बी वर्ल्ड इंटरनेट, यहाँ पर बैंक ऑफ बड़ौदा की वेबसाइट आ, आ गई है और यहाँ पर है B O B world internet banking, net banking, online banking. तो यहाँ पर हम क्लिक करेंगे अपनी इंटरनेट बैंकिंग में लॉगिन करने के लिए। इंटरनेट बैंकिंग को कैसे एक्टिवेट करना है, लॉगिन आईडी पासवर्ड कैसे जनरेट करना है, इसका प्रोसेस भी आपको हमारे ही चैनल पर मिल जाएगा। वीडियो अपलोड है, आप जाकर के उस वीडियो को देख सकते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर लॉगिन का ऑप्शन दिया गया है एक साइड में, आप देखेंगे यहाँ पर, तो लॉगिन पर हमने क्लिक किया। उसके बाद यहाँ पर हम देखेंगे फॉर कस्टमर्स, तो यहाँ पर है B O B world internet net banking, तो यहाँ पर हम क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद नेक्स्ट प्रोसेस आपके सामने आएगा। यहाँ पर आपको यूजर आईडी डालनी है अपनी और उसके बाद में लॉगिन करेंगे तो आपके मोबाइल नंबर ओटीपी सेंड किया जाएगा, फिर पासवर्ड डालना होगा और उसके बाद में आप लॉगिन कर लेंगे। चलिए हम लॉगिन करते हैं इसमें। तो नेट बैंकिंग में लॉगिन होने के बाद आपको अपने अकाउंट का डैशबोर्ड दिख जाएगा। यहाँ पर आपको अकाउंट दिया गया है, ट्रांसफ़र दिया गया है और यहाँ पर बिल पेमेंट्स है, इन्वेस्टमेंट है, सर्विस है। तो हमें क्या करना है, यहाँ पर सर्विस का एक ऑप्शन आपको दिखाई दिया है। तो यहाँ पर देखिए सर्विस पर जैसे हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पर और भी बहुत सारी सर्विस दी गई है, कार्ड सर्विस है और यहाँ पर देखिए चेकबुक है, सर्टिफिकेट है, ई पी ए डिटेल्स है। उसके बाद mobile banking B O B world, तो देखिए इसको हमें एनेबल करना है mobile banking B O B world. इसके बाद यहाँ पर क्लिक करेंगे mobile banking B O B world पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट प्रोसेस हमें क्या करना है इसको हम देखते हैं कि नेक्स्ट प्रोसेस हमें क्या करना होगा। देखिए वीडियो पर कंप्लीट अगर आप बने रहेंगे, वीडियो को लास्ट तक देखेंगे तो आपको काफ़ी कुछ समझ में आने वाला है और ये सभी चीज़ें आप जो है अपने घर बैठे अपने मोबाइल से ही कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम देखेंगे न्यू रिक्वेस्ट डिटेल्स और उसके बाद में यहाँ पर प्रीव्यू एंड कंफर्म समरी। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, कस्टमर आईडी जो कि यहाँ पर है इसको हम सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर क्लिक करके कस्टमर आईडी, तो यह है कस्टमर आईडी आपकी। उसके बाद में कस्टमर के डिटेल्स है और मोबाइल नंबर है, कस्टमर का नेम और मोबाइल नंबर दिया गया है। और उसके बाद यहाँ पर देखिए बटन दिया गया है यहाँ पर साइड में कंटिन्यू, तो हम कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद हम देखते हैं कि हमें और क्या प्रोसेस फॉलो करना होगा।
तो यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर देखिए ट्रांजैक्शन पासवर्ड डालना होगा। ट्रांजैक्शन पासवर्ड कैसे बनाना है, लॉगिन पासवर्ड कैसे बनाना है, ये मैंने सभी डिटेल्स में वीडियो बनाई हुई है। तो यहाँ पर ट्रांजैक्शन पासवर्ड डालकर आप सबमिट पर क्लिक करेंगे। तो पहले हम ट्रांजैक्शन पासवर्ड डालेंगे, उसके बाद सबमिट करेंगे। तो जैसे यहाँ पर हमने ट्रांजैक्शन पासवर्ड डाला है, उसके बाद सबमिट पर क्लिक कर देंगे। अब डिटेल हमने दोबारा से यहाँ पर डाल दी, उसके बाद सबमिट पर क्लिक करेंगे और सबमिट पर क्लिक करने के बाद हम देखेंगे यहाँ पर, तो देखिए फिर से यहाँ पर हमें एक एरर देखने को मिला है। यही एरर है, service is not available currently, please try again after some time. तो मैंने यहाँ पर आपके सामने दो बार डिटेल डाली है, उसके बाद में यहाँ पर इसने एरर दिखाया दोनों बार कि please try after some time, ये सर्विस अभी अवेलेबल नहीं है। तो इसका मतलब ये है कि आपका जो ये बी ओ बी वर्ल्ड एप्लीकेशन है ये अभी Bank Of Baroda की तरफ से ये मान लीजिए कि अभी वर्क नहीं कर रहा है या इन्होंने इसमें रजिस्ट्रेशन करना बंद कर दिया है। तो अब इस चीज़ को हम गूगल पर सर्च करेंगे कि हमें कैसे पता लगेगा कि ये प्रॉपर वर्क कर रहा है या हमारे साथ ये टेक्निकल इशू है। तो इसके लिए हम देखिए यहाँ पर से क्लोज करेंगे। तो यहाँ पर मैंने गूगल पर सर्च किया है why does B O B world app not working. तो यहाँ पर देखा बताया है कि the Reserve Bank of India has barred the Bank of Baroda B O B from onboarding new customers through its B O B world mobile app following material supervisory concerns ग्यारह अक्टूबर 2023। यहाँ पर बताया गया है कि रिजर्व बैंक की तरफ से नोटिस दिया गया है Bank Of Baroda को, कुछ इशू है जिसको लेकर के आरबीआई ने मना किया है Bank Of Baroda से कि आप अब 11 अक्टूबर 2023 से जो बीओबी की जो आपकी एप्लीकेशन है उसमें नए कस्टमर जो है रजिस्ट्रेशन नहीं करेंगे। तो अभी फ़िलहाल इस ऐप में आप रजिस्ट्रेशन नहीं कर सकते, इसमें अकाउंट क्रिएट नहीं कर सकते, यह आरबीआई की तरफ से Bank Of Baroda को बताया गया है, कहा गया है। और 11 अक्टूबर 2023 से Bank Of Baroda ने जो बीओबी की वर्ल्ड एप्लीकेशन है, जो मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन है, उसमें रजिस्ट्रेशन लेना बंद कर दिया है 11 अक्टूबर 2023 से। तो अभी फ़िलहाल आप इसमें अपना अकाउंट क्रिएट नहीं कर सकते। जो मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन है Bank Of Baroda की, उसमें आप रजिस्ट्रेशन नहीं कर सकते। अगर आपको यूपीआई वगैरह चलाना है तो इसके एप्लीकेशन है बीओबी वर्ल्ड यूपीआई, उसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। उसमें कैसे अकाउंट बनाना है, किस तरीके से उसको इस्तेमाल करना है, इसका वीडियो हमारे चैनल पर आपको मिल जाएगा। उसका लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उससे वीडियो को आप जा करके देख सकते हैं।